हेलो एवरीवन, फाइनली जो है सेकेंड राउंड के SEAT ALLOTMMENT में और डिले लगेगा। इसके रिगार्डिंग अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं है कि कब जो है वो सेकेंड राउंड का SEAT ALLOTMMENT रिजल्ट आएगा बिहार आयुष का। हालांकि जो फर्स्ट राउंड का SEAT ALLOTMMENT आने के बाद फर्स्ट राउंड का जो सात तारीख को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एडमिशन डन हो गया था, उसके बाद सेकेंड राउंड का जो SEAT ALLOTMMENT आना था ग्यारह अक्टूबर को, लेकिन इसको किसी टेक्निकल रीज़न की वजह से डिले किया गया है। इसका जो रीज़न है क्योंकि आज जो है बारह तारीख को आना था आज बिहार एग्रीकल्चर फार्मेसी नर्सिंग का रिजल्ट, ठीक है, तो इसकी वजह से इसको जो है वो डिले किया गया है। सेकेंड राउंड के SEAT ALLOTMMENT का जो न्यू डेट होगा, काउंसलिंग शेड्यूल फिर से आएगा, ठीक है, कि कब SEAT ALLOTMMENT होगा, कब से कब तक आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाना है। हालांकि अभी तक क्या था कि ऑनलाइन में सेकेंड राउंड का चॉइस फिलिंग का कोई अपडेट नहीं था। अगर कोई नया काउंसलिंग का डेट आता है, हो सके कि चॉइस फिलिंग का आपको सेकेंड राउंड में मौका मिले। हालांकि न्यू रजिस्ट्रेशन जो है वो सेकेंड राउंड में नहीं कर सकते हैं, आपको न्यू रजिस्ट्रेशन का मौका थर्ड राउंड के में ही मिलेगा या मॉपअप राउंड में आप जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड होता है उसमें आप जो है न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हालांकि इस बार जो है कट ऑफ बहुत ज़्यादा जा रहा है क्योंकि छह सौ से जो भी नीचे बच्चे हैं उनको एमबीबीएस कॉलेज में एडमिशन नहीं मिला है, एससी एसटी और डिसेबल कोटा के बच्चों को छोड़ करके, तो वो सभी बच्चे जो हैं अपना सीट रिजर्व रख रहे हैं और प्रिपरेशन स्टार्ट रखेंगे बीएमएस कोर्सेज जो है उसमें एडमिशन लेकर के। तो अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है SEAT ALLOTMMENT के रिगार्डिंग। जैसे कोई अपडेट आता है तो मैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम चैनल और यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सबों को अपडेट कर दूंगा। जो, जो भी बच्चे अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग जा करके ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको काउंसलिंग के रिगार्डिंग सारा इंपॉर्टेंस अपडेट जो है वो आप सबों को मिलता रहेगा। अगर हम कट ऑफ की बात करें तो फर्स्ट राउंड का जो OPENING CLOSING RANK आया है तो उसमें आप देख सकते हैं कि मैंने जो बताया था कि जो आरएसी पटना है उसका जो यूआर रैंक है उसमें आपको पैंतीस से चालीस रैंक तक आपको एडमिशन मिलेगा और जो आरएसी बेगूसराय है उसमें आपको साठ से नीचे तक के बच्चों है उसको SEAT ALLOTMMENT होगा, ठीक है। तो वहीं देख सकते हैं आरएसी बेगूसराय में एससी और जो भी एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनका सीट कम है, इसलिए कटअप जो है वो कम गया है। वहीं अगर अनरिजर्व की हम बात करें तो अनरिजर्व में पटना में चौवालीस रैंक तक यूआर और यूआर अगर ओपन की बात करें तो तिरेपन रैंक तक जो है वो एडमिशन मिला है। वहीं अगर हम बेगूसराय की बात करें तो बेगूसराय में सारे कैटेगरी वाले बच्चे हैं यूआर से, जो कॉलेज सीट जो है वो नहीं अलॉट हुआ है क्योंकि बेगूसराय में जो है सीट कम है। और जो पटना का कॉलेज है आरएसी पटना, इसमें टोटल अप्रॉक्स जो है वो छियानवे सीट के आसपास है, तो इसका कटअप थोड़ा सा ज़्यादा जाता है, ठीक है। तो जो भी कम नंबर वाले बच्चे हैं अगर उन्होंने चॉइस फिल किया होगा पहले बीएमएस then पटना, बेगूसराय, तो उस हिसाब से आपकी काउंसलिंग होगी और सीट अलॉटमेंट होगा। तो आप ये कटअप देख सकते हैं, सेकंड राउंड में है, थोड़ा सा कटअप जो है वो इंक्रीज करेगा, ठीक है। अगर मॉपअप राउंड की बात करें तो गवर्नमेंट कॉलेजेस में मॉपअप राउंड में बहुत कम सीट बचता है और बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जिनको अगर ऑल इंडिया कोटा से सीट अलॉट हो जाएगा तो उनको बिहार के मॉपअप राउंड यानी कि थर्ड राउंड से बाहर कर दिया जाएगा। वो बच्चे बिहार के थर्ड राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट जो है वो नहीं कर पाएंगे। अगर वैकेंसी स्ट्रे राउंड की बात करें तो जो भी बच्चे प्राइवेट या government B M S, B H M S, B U M S किसी भी आयुष के कोर्स में एडमिशन ले लेते हैं किसी भी स्टेट में, तो वैकेंसी स्ट्रे राउंड में पार्टिसिपेट जो है वो नहीं कर सकते हैं। थर्ड राउंड और जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड होगा उसमें उनको पार्टिसिपेट करने का मौका नहीं मिलेगा। तो सारी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है और उस बेस पर आपको काउंसलिंग करवानी है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।